प्रश्न बारह, एक समकोण त्रिभुज की एक भुजा बारह मीटर है, इसके कर्ण एवं दूसरी भुजा का अंतर आठ मीटर है, तो इसके दोनों भुजाओं की लंबाइयाँ एवं क्षेत्रफल ज्ञात करें। हीरो के सूत्र से जांच करें। तो लिखेंगे माना कि माना कि समकोण त्रिभुज माना कि समकोण त्रिभुज की दूसरी भुजा की दूसरी भुजा बराबर x मीटर। हम क्या मान लेंगे कि समकोण त्रिभुज की दूसरी भुजा x मीटर है। क्यों मान लेंगे? क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है कि इसके एक कर्ण एवं दूसरी भुजा का अंतर आठ मीटर है, यानी कर्ण और दूसरे भुजा का अंतर कितना है? आठ मीटर, ठीक है। और एक भुजा दिया हुआ है बारह मीटर, तो दूसरी भुजा को हम x मीटर मान लेंगे। अतः कर्ण कितना हो जाएगा? कर्ण, तो कर्ण बराबर हो जाएगा x प्लस आठ मीटर, ठीक है। अंतर आठ मीटर है, तो देखिए एक x है, दूसरी भुजा x होगा तो कर्ण कितना होगा? X प्लस आठ, क्योंकि दोनों का अंतर यानी घटाने पे आठ आ रहा है, तो x प्लस आठ में से x घटाएंगे तो आठ आ जाएगा, यानी एक x है तो दूसरा आठ ज़्यादा होगा, तभी अंतर आठ है। तो कर्ण में कर्ण बड़ा होता है ऐसे भी, तो कर्ण में आठ जोड़ देंगे। दूसरी भुजा अगर x है तो कर्ण हो जाएगा x प्लस आठ, क्योंकि कर्ण जो होता है दोनों भुजा से बड़ा होता है समकोण त्रिभुज में, ठीक है। तो इस तरह लिख लेंगे इसको। तो लिखेंगे अब पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय, तो समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय से हम अगर दो भुजा दिया हो तो तीसरा भुजा ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दोनों भुजा x, एक x है तो दूसरा x प्लस आठ है और तीसरा भुजा दिया हुआ है, तो हम लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, तो पाइथागोरस प्रमेय से होता है लंब का वर्ग जोड़ आधार का वर्ग बराबर कर्ण का वर्ग होता है पाइथागोरस प्रमेय से, लंब का वर्ग जोड़ आधार का वर्ग बराबर कर्ण का वर्ग, ये होता है पाइथागोरस प्रमेय समकोण त्रिभुज में। तो लंब यहाँ पे कौन है, तो लंब और आधार किसी को भी मान लेंगे जो कि पहला और दूसरा भुजा है, तो मान लेते हैं लंब x है, तो x का वर्ग जोड़ आधार, तो आधार कितना दिया हुआ है बारह मीटर, यानी बारह का वर्ग, ठीक है। तो एक भुजा दिया हुआ है बारह मीटर और दूसरा भुजा को x माने हैं और कर्ण x प्लस आठ, ठीक है। तो लंब के जगह पे x लिख देंगे, या तो आधार की जगह पे भी आप x लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पहला और दूसरा भुजा किसी को भी मान सकते हैं। तो लंब के जगह पे हम x लिखे हैं, तो x का वर्ग जोड़ आधार दिया हुआ है बारह का वर्ग, यानी दूसरा भुजा दिया हुआ है, बराबर कर्ण का वर्ग, कर्ण कितना है x प्लस आठ, तो x प्लस आठ का वर्ग, इस तरह हम लिख लेंगे। तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x का वर्ग जोड़ बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस, यानी बारह गुना बारह एक सौ चौवालीस, और x प्लस आठ का वर्ग हो जाएगा। तो देखिए a प्लस बी का होल स्क्वायर पे हम इसको बैठाएंगे, तो a प्लस बी का होल स्क्वायर, तो a के जगह पे x है, b के जगह पे आठ है, तो a प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर a square plus B square, यानी आठ का वर्ग हो जाएगा चौंसठ प्लस टू ए बी, यानी दो गुना आठ गुना एक्स, तो आठ गुना सोलह एक्स, इस तरह लिख देंगे। A प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B, तो आठ का वर्ग चौंसठ और टू ए बी यानी दो गुना आठ गुना एक्स, तो आठ गुना सोलह एक्स, इस तरह लिख लेंगे इसको। तो देखिए एक्स स्क्वायर, अब यहाँ पे हो जाएगा X square minus X square minus सोलह एक्स बराबर चौंसठ माइनस एक सौ चौवालीस। तो जितना भी यहाँ पे x है, x वाले को इधर कर लिए हैं, यानी बराबर के बायां तरफ, तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे प्लस में है तो इधर आके माइनस में हो जाएगा, दायां तरफ है प्लस में तो बायां तरफ बराबर के बायां तरफ आके माइनस में हो जाएगा। सोलह एक्स प्लस में है बराबर के दायां तरफ, तो बराबर के बायां तरफ लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है। और एक सौ चौवालीस जो है प्लस में है बराबर के बायां तरफ, तो दायां तरफ लाएंगे तो इसको ये माइनस में हो जाएगा, इस तरह हम लिख लेंगे इसको। अब देखिए X square minus X square शून्य आ जाएगा, क्योंकि एक माइनस में एक प्लस में है।
तो x बराबर कितना हो जाएगा, अतः x बराबर हो जाएगा, देखिए चौंसठ माइनस एक सौ चौवालीस, तो घटाएंगे इसको तो कितना आ जाएगा, चार में से चार गया शून्य, चौदह में से छः गया आठ, यानी अस्सी हो जाएगा। माइनस अस्सी, क्योंकि बड़ा वाला माइनस में है तो माइनस अस्सी बटा यहाँ पे है माइनस सोलह, तो x जो है माइनस सोलह के साथ गुना में है तो माइनस सोलह को इधर भेजेंगे दाएं तरफ तो भाग में हो जाएगा, तो सोलह पच्चीस अस्सी और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी x बराबर आ गया पाँच, x बराबर क्या आ गया पाँच। तो क्या निकालना था हमें, दोनों भुजाओं की लंबाइयां एवं क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो जब x बराबर पाँच आ गया है तो अब हम दोनों भुजाओं की लंबाइयां निकाल लेंगे। तो लिखेंगे अतः, अतः पहली भुजा, पहली भुजा बराबर कितना हो जाएगा, तो पहली भुजा तो यहाँ पे दिया हुआ है कितना बारह मीटर, तो लिख लेंगे पहली भुजा बराबर बारह मीटर कॉमा दूसरी भुजा, दूसरी भुजा, तो दूसरी भुजा को हम x माने थे, ठीक है, समकोण त्रिभुज की दूसरी भुजा को x माने थे, तो x कितना आ गया पाँच, यानी दूसरी भुजा हो गया पाँच मीटर, तो सब मीटर में है यहाँ पे। तो पहली भुजा दिया हुआ था, दूसरी भुजा को हम x माने थे जो कि x बराबर पाँच आ गया है, यानी दूसरी भुजा हो गया पाँच मीटर। और तीसरी भुजा, तो तीसरी भुजा को x प्लस आठ, तो x कितना आया है पाँच। तो देखिए तीसरी भुजा यानी कर्ण, कर्ण क्या था x प्लस आठ, तो x का मान पाँच आया है, तो पाँच में आठ जोड़ देंगे यानी तेरह, तो कितना हो जाएगा तेरह मीटर। तो तीनों भुजा ज्ञात हो चुका है। अब तीनों भुजा त्रिभुज का, समकोण त्रिभुज का तीनों भुजा ज्ञात हो चुका है, बारह मीटर, पाँच मीटर और तेरह मीटर। तो इसका उत्तर देखिए आ चुका है पाँच मीटर और तेरह मीटर, ये दोनों पूछ रहा था, एक तो दिया हुआ था, तो तीनों भुजा आ चुका है। अब हम लिखेंगे, अब इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है। तो अतः क्षेत्रफल बराबर, तो क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई। तो समकोण त्रिभुज में हम ये सूत्र से क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई। तो आधार कौन हो जाएगा, तो कर्ण को छोड़ करके दोनों भुजा में से किसी को भी आधार और किसी को भी ऊंचाई हम ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि समकोण त्रिभुज में लंब को और आधार, ठीक है, तो कोई किसी को ले सकते हैं पहली भुजा और दूसरी भुजा में। तो मान लेते हैं पहली भुजा यहाँ पे आधार, ठीक है, पहली भुजा को आधार मान लेते हैं, तो आधार में लिख देंगे बारह गुना ऊंचाई, दूसरी भुजा को ऊंचाई मान लेते हैं। तीसरा भुजा तो कर्ण है, ठीक है। तो समकोण त्रिभुज में दो भुजा आपस पे एक दूसरे पे लंब होता है, तो किसी को भी, किसी को भी आधार और किसी को भी ऊंचाई मान लेंगे, मतलब लिख लेंगे, ठीक है। तीसरा भुजा तो कर्ण है, तो आधार की जगह पे बारह लिख लिए हैं, ऊंचाई की जगह पे पाँच, यानी कितना हो गया, तो दो छक बारह काट लेंगे तो छः पचे तीस, छः पचे तीस वर्ग मीटर, यानी क्षेत्रफल कितना हो गया समकोण त्रिभुज का, तीस वर्ग मीटर, ठीक है, तीस वर्ग मीटर। अब कह रहा है हीरो के सूत्र से जांच करें, यानी ये क्षेत्रफल जो आया है ये सही है कि नहीं, हीरो के सूत्र, हीरो के सूत्र से जांच करना है। तो लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ एस बराबर, एस बराबर यानी हीरो के सूत्र से क्षेत्रफल निकालने के लिए सबसे पहले हमें अर्ध परिमिति निकालना होगा। तो एस बराबर क्या होता है, A plus B plus C बटा दो, ठीक है। तो A plus B plus C यानी तीनों भुजा, तो ए हो गया पहली भुजा, बी हो गया दूसरी भुजा और सी हो गया तीसरी भुजा, यानी तीनों भुजाओं का योग को दो से भाग दे देंगे। तो एस होता है अर्ध परिमिति यानी परिमाप का आधा, तो परिमाप क्या होता है, तीनों भुजाओं का योग, तो तीनों भुजाओं का योग को दो से भाग दे देंगे। तो पहली भुजा कितना है बारह, दूसरी भुजा है पाँच, तीसरी भुजा है तेरह, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे पहली भुजा बारह, दूसरी भुजा पाँच, तीसरी भुजा तेरह बटा दो, यानी कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा बारह पाँच सत्रह, सत्रह दस सत्ताईस तीन तीस, तीस, देखिए बारह पाँच सत्रह, सत्रह तीन बीस दस तीस, यानी तीस बटा दो जो कि हो गया पंद्रह, सब मीटर में है यहाँ पे। तो अर्ध परिमिति कितना आ गया, पंद्रह मीटर, यानी एस बराबर। अब हम हीरो के सूत्र से इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, तो लिखेंगे हीरो, हीरो के सूत्र, सूत्र से क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, हीरो के सूत्र से क्षेत्रफल। तो हीरो का सूत्र क्या होता है, तो अंडर रूट एस गुना एस माइनस ए गुना एस माइनस बी गुना एस माइनस सी, ये होता है सूत्र। तो एस का, एस क्या हो गया, अर्ध परिमिति, ठीक है, एस हो गया अर्ध परिमिति, और ए हो गया पहली भुजा, बी हो गया दूसरी भुजा और सी हो गया तीसरी भुजा। तो लिख लेंगे अंडर रूट, यहाँ पे बराबर देंगे, तो एस क्या है पंद्रह गुना पंद्रह माइनस ए, ए कितना है बारह, पंद्रह माइनस बी, बी है पाँच, सी है तो पंद्रह माइनस तेरह, इस तरह से लिख लेंगे। ए बी सी, जहाँ जहाँ पे ए बी सी है वहाँ पे लिख लेंगे, तो हो जाएगा पंद्रह गुना पंद्रह में से बारह घटाएंगे तो तीन, पंद्रह में से पाँच घटाएंगे तो दस, पंद्रह में से तेरह घटाएंगे तो दो का अंडर रूट, इस तरह से लिख लेंगे। तो पंद्रह माइनस बारह हो गया तीन, पंद्रह माइनस पाँच हो गया दस, पंद्रह माइनस तेरह हो गया दो। तो पंद्रह को क्या लिख सकते हैं, पाँच गुना तीन, और तीन है यहाँ पे, दस को लिख सकते हैं पाँच गुना दो गुना दो। तो इस तरह लिख लेंगे। क्यों लिखेंगे, क्योंकि वर्गमूल निकालना है तो जोड़ा में से एक बाहर करना होगा। तो पंद्रह को हम पाँच गुना तीन इस तरह लिख सकते हैं, दस को पाँच गुना दो के रूप में, ये तीन है यहाँ पे और दो पहले से है, तो पाँच गुना पाँच, एक पाँच बाहर हो गया, तीन गुना तीन, एक तीन बाहर, दो गुना दो, एक दो बाहर, तो कितना आ गया, पाँच तिया पंद्रह दूना तीस वर्ग मीटर। तो देखिए हीरो के सूत्र से भी उतना ही क्षेत्रफल आया है जितना इस सूत्र से आया था, एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई से, यानी जांच सही है। तो हीरो के सूत्र से जांच करना था तो इस तरह से जांच कर लेंगे।
आराम रहते तो देखो। हाँ।